पालन पोषण आइडिया वीडियो जन्म से तीन साल के बच्चों की माताओं के लिए।
आज की मीटिंग में आई हुई सभी माताओं का हार्दिक स्वागत है। आइए सभी माताएँ बच्चों के साथ इकट्ठा बैठे। चलिए आज की मीटिंग की शुरुआत एक प्यारे गाने से करते हैं। ये गाना होने तक ये वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। पिछले हफ़्ते की मीटिंग की शुरुआत हमने एक प्यारे गाने से और एक मज़ेदार खेल से की थी। दिखाई गई घटनाओं में बच्चा कैसे अपनी भावनाएँ दिखाने लगता है, ये देखा था। साथ ही हमने जन्म से तीन साल के बच्चों का मातृ एवं बाल सुरक्षा कार्ड का इस्तेमाल कैसे करें, ये देखा था। आपने वीडियो में दी गई जानकारी समझी होगी तथा दिखाए हुए खेल बच्चों से करवाए होंगे। चलिए इन सभी के अनुभव यहाँ सबके साथ साझा करते हैं। ये गतिविधि होने तक ये वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। चलिए अब आगे की गतिविधि देखते हैं, जिसका नाम है मिलकर कुछ करते हैं। माताओं के दो समूह बनाकर उन्हें आमने सामने खड़ा करें। बीच में कुछ अंतर रखकर टेढ़ी मेढ़ी दो रेखाएँ बनाएँ। अब दोनों समूह एक दूसरे के सामने मुँह करके खड़े रहें। म्यूज़िक शुरू होने के बाद एक एक माता की जोड़ी अपने साथी का हाथ पकड़कर रेखाओं से बिना हटे अंतिम रेखा तक चलेगी। जो जोड़ी बिना संतुलन खोए और बिना हाथ छोड़े रेखा पार करेगी, वह विजेता होगी। ये गतिविधि होने तक ये वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। आशा है ये गतिविधि सभी माताओं ने आनंद के साथ की होगी। चलिए अब आगे की गतिविधि करते हैं, जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं। क्या आपको पता है भारत में हर साल कुपोषण के कारण मरने वाले पाँच साल से कम उम्र वाले बच्चों की संख्या दस लाख से भी ज़्यादा है। आइए जानते हैं बच्चों में कुपोषण के कुछ प्रमुख कारणों को। आहार में पोषक तत्वों की कमी से बच्चा कुपोषण का शिकार हो सकता है। वैसे ही इसके अधिक सेवन करने से होता है। माँ का दूध कई पोषक तत्वों से भरपूर होता है। कई बच्चे माँ का दूध ना मिलने की वजह से कुपोषण का शिकार हो जाते हैं। समय से पहले पैदा हुए बच्चे भी अक्सर कुपोषण का शिकार हो जाते हैं। अगर बच्चा समय पर खाना नहीं खाता, तब भी वह कुपोषण का शिकार हो सकता है।
बच्चा कुपोषित है ये कैसे जानें? मातृ एवं बाल सुरक्षा कार्ड में बच्चे का आयु अनुसार वजन दिया गया है। यदि बच्चे का वजन हरे रंग के खानों में दर्ज किया है तो आपके बच्चे का स्वास्थ्य अच्छा है ये समझें। यदि बच्चे का वजन पीले रंग के खानों में दर्ज किया है तो आपके बच्चे का स्वास्थ्य खतरनाक स्तर पर है और यदि लाल रंग के खानों में दर्ज है तो बच्चे का स्वास्थ्य अत्यधिक खतरनाक स्तर पर है ये समझें। बच्चा जब पीले या लाल रंग के खानों में दिखाया जाता है, इसका मतलब बच्चा कुपोषित है। ऐसे में तुरंत नज़दीकी डॉक्टर, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता या एनएनएम को दिखाएं।
इस जानकारी का फ़ायदा आपको कैसे हो सकता है, सभी माताएँ बारी बारी समूह में बताएँ।
ये गतिविधि होने तक ये वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। चलिए अब आगे की गतिविधि करते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों के साथ करें। आइए सभी माताएं बच्चों के साथ इकट्ठा बैठें, इन खेलों को देखें और समझें। इस खेल से बच्चे की बड़ी मांसपेशियां और मजबूत होती हैं, साथ ही सामाजिक भावनात्मक विकास बेहतर होने में मदद होती है।
घर के कोई सदस्य जैसे भाई बहन कोई गाना लगाकर बच्चे के दाएं बाएं घूमते हुए नाचें। बच्चे को तकिए का सहारा देकर बिठाएं। माँ बच्चे का मनपसंद गाना लगाकर बच्चे के सामने ताली बजाते हुए झूमें। बच्चे को ताली बजाकर झूमने के लिए प्रेरित करें। माँ या घर का कोई सदस्य कमर पर दुपट्टा बांधकर उसका एक छोर बच्चे को पकड़ाए और गाने के ताल पर आहिस्ता आहिस्ता रेलगाड़ी चलाते हुए दोनों नाचें। घर के ज्यादा से ज्यादा सदस्य बच्चे के साथ गाना गाकर झूमें, नाचें।
ये गतिविधि होने तक ये वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। अगले सप्ताह की मीटिंग तक ये खेल अपने बच्चों के साथ कुछ समय निकालकर ज़रूर खेलें। आज की गतिविधियाँ यहाँ पर समाप्त हो रही हैं। ऐसी ही और नई जानकारियाँ और गतिविधियों के साथ अगले हफ्ते फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अपना व अपने बच्चों का ख्याल रखें। धन्यवाद।